हेलो दोस्तो आज हम बनाएंगे पत्ता गोबी की शॉट कुट सबसी तो इसको कैसे बना सकते हैं देखते हैं इसके लिए किन चुजों की आवशकता होगी ये पहले देख लेंगे तो सबसे पहले गैस पे पैन रखेंगे पैन हमारा गरम हो चुका है अभी इसमें ओल डालेंगे और हमारा गरम हो चुका है इसमें हम जिया डालेंगे और हिंग डालेंगे अब हम इसमें जो हमने पता वो भी काट लिया था पोडाना चुरू कर देंगे कर दो कर दो, मिख्या सकती है जदेतं खड़ की तुमी मीजसी मीकस कर दो कर मेकस कर दो ком nigत कर दो अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता हम ऑईल में बिठाल सकते हैं पर ऑईल थोड़ा ज्यादा गरम हो गया था और कड़ी पत्ता चल जाता है इसलिए मैं अभी इसके उपर से डाल रही हूँ और अब हम इसमें डालेंगे स्वादा नुसार नम्मा और इसके उपर ये मों की दाल जो डोके भी है अब इसको अच्छे से श्टर कर लेंगे अब इसको थोड़ी देर ढख देंगे अब दो मिनिट हो चुके है अब ही हम ढखकन हटा के देखेंगे यह दिके को भी हमारा पकना शुरूर हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पाउडर और और हली अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यह अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसको ढख देंगे जब तक कि यह पक नहीं जाता कोदरन तो तीन मिनिट क्योंकि इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे दू मिनिट हो चुके हैं एक बाद चेक कर लेते हैं यह देखिए कोवी अमारी अलमच पक चुकी है पर दाल थोड़ी तच्छी लग रही है तो हम इसमें तो टेबल स्पून पानी आड़ करेंगे और इसको और थोड़ी दे ठक देंगे चेक कर लेते हैं यह देखिए सब्जी हमारी पक चुकी है इसके अंदर की ताल भी पक चुकी है अब इसको हम गर्मा करम सफ कर देंगे कर देंगे